हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। मैं Sangeeta from LearnoHub, the learning platform, जहां पढ़ सकते हैं math science SST absolutely free at LearnoHub.com। बच्चों, आज हम डिस्कस करेंगे NCERT solutions for class 7। Topic हमारा है एनवायरनमेंट, क्वेश्चन नंबर 1 टू 4। चलिए बच्चों, हमारा आज का चैप्टर स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 हमारा है what is an ecosystem. Ecosystem क्या है? इकोसिस्टम वो सिस्टम है जहां पर सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म जो हैं वो आपस में और एक दूसरे के साथ एनवायरनमेंट के फिजिकल और केमिकल फैक्टर के साथ इंटरेक्शन करते हैं, जहां पर वो रहते हैं उसे हम कहते हैं इकोसिस्टम। ये एक दूसरे से लिंक्ड होते हैं किसके द्वारा? एनर्जी एंड मटेरियल के द्वारा एक दूसरे से लिंक्ड होते हैं। अब अगर इसे हमें समझना हो कि एक दूसरे से लिंक्ड होते हैं एनर्जी एंड मटेरियल के द्वारा, वो क्या है, तो आइए समझते हैं। सबसे पहले देख लेंगे ecosystem. It is a it is a system formed by the interaction of all living organisms with each other and with the physical and chemical factors of the environment in which they live. All linked by transfer of energy and material. ये सभी एक दूसरे से लिंक्ड होते हैं, कैसे? ट्रांसफर एनर्जी एंड मटेरियल के ट्रांसफर के द्वारा। अगर इसे समझना हो तो जैसे आपने फूड चेन पढ़ी होगी तो वो यही चीज़ है। अब जैसे अगर, अ, फूड चेन की बात करें तो, अ, यहाँ पर मैं अल्फ़ाबेट से शो कर रही हूँ, मैं पिक्चर नहीं बना रही हूँ, अल्फ़ाबेट से मैं शो कर रही हूँ, आप समझ लेना। मान लीजिए ग्रास है, ठीक है, सबसे पहले सॉइल है, सॉइल में ग्रास है, ठीक है। अब ये जो ग्रास है, इस ग्रास को अपना फूड कौन बनाएगा या ये ग्रास किसका फूड बनेगी? मान लीजिए ग्रास हॉपर ने इसे अपना फूड बनाया। अब ये तो आपको पता होगा कि ग्रास हॉपर जो है वो, अ, ग्रास खाता है, ठीक है। तो ग्रास हॉपर जो है उसने इसे अपना फूड बना लिया। मान लीजिए ये हो गया आपका जी एच लिख दिया ग्रास हॉपर। अब ग्रास हॉपर ने इसे अपना फूड बनाया, ग्रास हॉपर को कौन अपना फूड बनाएगा? ग्रास हॉपर फूड बन जाएगा फ्रॉग का, ठीक है। तो फ्रॉग ग्रास हॉपर को किसने खाया? फ्रॉग ने खाया। अब इस फ्रॉग, ये जो फ्रॉग है ये किसका फूड बनेगा? ये बनेगा स्नेक का फूड। तो फ्रॉग को हम यहाँ से कनेक्ट करते हैं स्नेक से। अब इस स्नेक को कौन खाएगा? इसको अपना फूड किसने बनाया? ईगल ने बनाया। तो यहाँ पर आ गए हम, यहाँ पर आ गया ईगल। अब ये ईगल की जब डेथ होगी तो क्या होगा? वो मिट्टी में मिल जाएगा, क्योंकि, आ, जब, जब उसकी डेथ हुई कहीं भी पड़ा तो क्या होगा? मिट्टी में मिल जाएगा, वहीं पे वो, आ, मिट्टी के साथ सड़ेगा उसी में, और, आ, उसी में क्या होगा, उससे मिट्टी जो है, सॉइल जो है वो क्या होगी, फर्टाइल होगी। तो ये क्या हुआ, ये मिट्टी के साथ मिल गया। जो मिट्टी, जिस मिट्टी में हम देखे थे कि ग्रास जो है वो उगी थी, तो इससे क्या हुआ, ग्रास को, आ, ग्रास को ग्रोथ के लिए फर्टाइल सॉइल मिली, जिससे ग्रास की ग्रोथ जो है वो अच्छी होगी। तो यहाँ क्या देखा हमने, फूड चेन जो है वो इसी तरीके से बनी।
Grass, grasshopper, frog and snake, फिर नेक्स्ट है ईगल, और वो ईगल वापस से मिट्टी में मिल गया, वो उस मिट्टी में हम देख रहे हैं ग्रास की ग्रोथ हो रही है क्योंकि उसे फर्टाइल मिट्टी मिल रही है। तो ये क्या है, ये फूड चेन है, यही हो गया हमारा इकोसिस्टम जो कि एक दूसरे से लिंक्ड होते हैं एनर्जी एंड मटेरियल के ट्रांसफर के द्वारा। चलिए अब हम देखते हैं इसमें क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर वन का सेकंड क्वेश्चन। इसमें है what do you mean by natural environment. Natural environment से आप क्या समझते हैं? नेचुरल एनवायरनमेंट मतलब वो सभी प्राकृतिक चीजें जो कि चाहे जीवित हैं, चाहे अजी, अज, जैव हैं, चाहे अजैव है, मतलब चाहे लिविंग है, नॉन लिविंग है, नेचर की वो सभी लिविंग और नॉन लिविंग चीज़ें जो हैं उसे हम कहते हैं नेचुरल एनवायरनमेंट। जैसे कि अगर हम बात करें कि नदियां हैं, पहाड़ हैं, ये सारी चीज़ें क्या हैं, ये सब चीज़ें नॉन लिविंग है। प्लांट्स हैं, एनिमल्स हैं, ये सब क्या है, लिविंग है। ये सभी मिलकर क्या बनाते हैं, नेचुरल एनवायरनमेंट बनाते हैं। तो नेचुरल एनवायरनमेंट क्या है? नेचुरल एनवायरनमेंट सभी लिविंग और नॉन नेचुरल, नेचुरली जो भी चीज़ें होती है, ने, नेचर की नेचुरली जो भी चीज़ें हो, मतलब प्राकृतिक चीज़ें, चाहे वो जीवित हैं और या फिर आ, वो लिविंग है चाहे नॉन लिविंग है, उसे हम कहते हैं नेचुरल एनवायरनमेंट। आइए समझते हैं natural environment. Natural environment is the sum of both the bio organic elements created by nature on the earth, that is land, water, air, trees, plants, animals all together make up the natural environment. ये सभी मिलकर नेचुरल एनवायरनमेंट को बनाते हैं। तो अगर आपके दिमाग में ये है कि ये सभी मिलकर नेचुरल एनवायरनमेंट को बनाते हैं, यानी कि लैंड है, वाटर है, एनिमल्स हैं, प्लांट्स हैं, ये सभी मिलकर नेचुरल एनवायरनमेंट को बनाते हैं, तो यानी आपके दिमाग में ये चीज़ आ जाएगा कि इसमें लिविंग एंड नॉन लिविंग दोनों तरह की चीज़ें आती है, दोनों ही मिलके नेचुरल एनवायरनमेंट को बनाते हैं। चलिए बच्चों देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन का थर्ड क्वेश्चन। क्वेश्चन हमारा है which are the major components of the environment. Environment के मेजर कंपोनेंट्स कौन से हैं? एनवायरनमेंट यानी कि हमारे चारों तरफ का वातावरण, उसके मेजर कंपोनेंट्स कौन से हैं अगर बात करें, अगर हम इसको पिक्चर के द्वारा समझना चाहें तो आइए देखते हैं components of environment. Components of environment की बात करें तो अभी सबसे पहला क्या था, natural, second human made, third human का कंपोनेंट्स। ठीक है, तो नेचुरल में क्या आया, जो कि नेचर के द्वारा बना हुआ है, चाहे लिविंग हो या नॉन लिविंग हो। प्लांट्स हो गया, लैंड हो गया, एयर हो गया, वाटर हो गया, ये सारी चीजें क्या है, नेचर के द्वारा बनी है। और इसमें दोनों आ गई, जैसे प्लांट्स वगैरह हैं वो क्या हो गए, वो लिविंग हो गए, और आपका लैंड वाटर ये सब क्या है, नॉन लिविंग है। ठीक है, अब नेक्स्ट क्या है, human made component. Human made component की बात करें जो मनुष्य के द्वारा बना है, जैसे कि बिल्डिंग्स है, पार्क्स है, ब्रिज है, रोड, मॉन्यूमेंट्स, इंडस्ट्रीज, इस तरीके की चीजें।
नेक्स्ट क्या है? Third, human components. Human components, components individually या फिर लोगों से मिलकर बना हुआ, लोगों के द्वारा बना हुआ, और यहाँ की बात करते हैं हम तो लोगों से मिलकर बना हुआ। जैसे इंडिविजुअली कोई पर्सन है, फैमिली, कम्युनिटी, रिलीजन, एजुकेशन क्या है, ये लोगों से मिलकर बना है। तो ये हो गए एनवायरनमेंट के मेजर कंपोनेंट्स। आइए अब देखते हैं नेक्स्ट हमारा question, give four examples of a human made environment. Human made environment की बात करें तो अभी अभी हमने देखा है कि क्या है, तो उसमें आ जाएगा रोड्स आ जाएंगे, बिल्डिंग, पार्क, ये सारी चीज़ें क्या आ जाएंगी, हो जाएंगी ह्यूमन मेड इन्वायरमेंट्स की। तो कई हमने ऑप्शंस अभी इसके देखे एग्जांपल्स, उसमें से कुछ कोई भी चार हम ले सकते हैं। आइए देखें, four examples of a human made environment, parks, buildings, industries, road, जो कि लोगों के, लोगों के द्वारा बनाया गया, मतलब जिसे कि लोगों ने बनाया है वो सारी चीज़ें, पार्क, मॉन्यूमेंट्स, इंडस्ट्रीज, ये सारी चीज़ें। तो कोई भी चार एग्जाम्पल आपको यहाँ पर दे देने हैं। चलिए बच्चों देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन का फिफ्थ क्वेश्चन। क्वेश्चन हमारा है व्हाट इज लिथोस्फीयर। लिथोस्फीयर क्या है? लिथोस्फीयर सॉलिड क्रस्ट है या अर्थ की top layer, top hard, hard top layer है, जिसे कि हम कहते हैं लिथोस्फीयर। मतलब जैसे जिस पृथ्वी पर हम रह रहे हैं, अर्थ की जिस लेयर पे हम रह रहे हैं, ये हुई लिथोस्फीयर, जिसपे कि वन आते हैं, एनिमल्स आते हैं, हमारे रहने की जगहें आती हैं। ये क्या है? ये एक सॉलिड, सॉलिड टॉप लेयर है अर्थ की। अगर हम देखें जैसे वाटर जो होता है, अगर आप कुएं की ही बात करिए तो कुएं में पानी कैसे आता है, वो जब किसी भी सरफेस की अगर हम खुदाई करते हैं तो नीचे क्या होता है, बहुत गहराई में जाने पर वाटर मिलता है। तो नीचे यानी कुछ और है, बट ऊपर जिस पे हम रह रहे हैं वो एक सॉलिड टॉप लेयर है, जिसे कि हम कहते हैं लिथोस्फीयर, जिस पे कर, जिस पर कि हम रहते हैं। आइए देखते हैं, lithosphere is the solid crust or the hard top layer of the earth. It is made up of rocks and minerals, uh, and covered by, covered by a thin layer of soil. ये rocks and minerals से बनी होती है और जिसपे सॉइल की एक थिन लेयर होती है। क्योंकि अगर जैसे अगर हम कहें हमारे घर में मार्बल है, हम कहेंगे हमारे रहने के लिए वो है तो उस पर सॉइल की लेयर नहीं, बट सॉइल की लेयर होती है, बाद में उसको हम, हम दूसरा रूप देते हैं, बट जो अर्थ की टॉप लेयर है वो उस पर वो क्या होगी, उसकी जो टॉप लेयर होगी वो हार्ड होगी और उस पर एक थिन लेयर होगी सॉइल की। नेक्स्ट हम इसमें देखते हैं question number six, which are the two major components of biotic environment. Biotic environment के टू मेजर कंपोनेंट्स, मतलब हमारे पर्यावरण के दो जैविक चीजें जो कि लिविंग हैं कह लीजिए। The two major components of biotic environment, plants and animals. Two यहाँ बताने हैं तो प्लांट्स एंड एनिमल्स, बाकी आप ह्यूमन को भी रख सकते हो बट यहाँ पर दो बताने हैं तो प्लांट्स एंड एनिमल्स की बात हम करते हैं। अब अगर यहाँ पर हम देखें लिथोस्फीयर देखना भी चाहें हमारे पिक्चर में तो हाइड्रोस्फीयर जो पानी वाला क्षेत्र हो गया वो हाइड्रोस्फीयर हो गया, जो हमारा वायुमंडल है ऊपर एरिया एरिया है वो हमारा हो गया एटमॉस्फेयर। एंड जिस पे हम रहते हैं, हमारी रोड्स हैं, हमारे एनिमल्स हैं, हमारे प्लांट्स हैं, ट्रीज हैं, हम सभी, हम सभी के घर हैं, वो क्या है? वो है लिथोस्फीयर। तो ये हो गया लिथोस्फीयर हमारा। चलिए बच्चों देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन का सेवेंथ क्वेश्चन। क्वेश्चन हमारा है व्हाट इज बायोस्फीयर। बायोस्फीयर क्या है? बायोस्फीयर की अगर हम बात करें तो प्लांट और एनिमल किंगडम एक साथ मिलकर लिविंग वर्ल्ड या बायोस्फीयर का निर्माण करते हैं। अगर हम डिटेल में समझना चाहें तो बायोस्फीयर क्या है? बायोस्फीयर ऐसा अर्थ का वो नैरो जोन है, ऐसा क्षेत्र है या ऐसा नैरो जोन है, अर्थ का वो नैरो जोन है जहां पर एयर, वाटर और लैंड एक साथ मिलकर लाइफ को सपोर्ट करते हैं। कैसे करते हैं? एक साथ इंटरेक्ट करते हैं, लाइफ को सपोर्ट करते हैं। कैसे लाइफ को सपोर्ट करते हैं? अगर मान लीजिए वाटर है, लैंड है, वहाँ एयर नहीं है तो क्या लाइफ होगी? नहीं होगी। ये तीनों मिलकर लाइफ को सपोर्ट करते हैं। तो उस वो जोन जहाँ पर ये तीनों मिलते हैं उसे हम कहते हैं बायोस्फीयर, जो कि लाइफ को सपोर्ट करते हैं। अगर हम समझना चाहें, ये हमारा पिक्चर है, यहाँ पर क्या है, ये आपका वाटर है, लैंड है एंड एयर, एयर है। ये तीनों मिलके लाइफ को सपोर्ट करेंगे। अगर एयर है, लैंड है, वाटर नहीं है तो भी क्या लाइफ रहेगी? नहीं रहेगी, बिना वाटर के लाइफ नहीं रहेगी। तो इसलिए ये सारी चीजें चाहिए। तो वो नैरो जोन जहां पर ये तीनों जोन चीजें हैं, क्योंकि इससे क्या होता है, लाइफ, ये लाइफ को सपोर्ट करते हैं, तो उस एरिया को हम कहते हैं, उसे हम कहते हैं बायोस्फीयर। तो अर्थ का वो नैरो जोन जहां पर लैंड, वाटर और एयर एक साथ मिलकर लाइफ को सपोर्ट करते हैं, वो हुआ बायोस्फीयर। चलिए बच्चों अब हम देखते हैं question number two. Question number two, two हमारा है tick the correct answer. Correct answer पर टिक करना है। इसमें फर्स्ट हमारा है which is not a natural ecosystem. Natural ecosystem इनमें से कौन सा नहीं है? A desert, B aquarium and C है हमारा फॉरेस्ट। बताइए कौन सा नहीं है? क्योंकि डेजर्ट और फॉरेस्ट जो है वो नेचुरल इकोसिस्टम है। बचा गया एक्वेरियम। एक्वेरियम क्या है? वो नेचुरल इकोसिस्टम इनमें से नहीं है। तो जो राइट आंसर होगा कि नेचुरल इकोसिस्टम इनमें से कौन सा नहीं है, वो है ऑप्शन बी एक्वेरियम। नेक्स्ट हम आते हैं सेकंड पे, which is not a component of human environment. Human environment का कंपोनेंट कौन सा इनमें से नहीं है? लैंड, रिलीजन एंड कम्युनिटी, ये तीन ऑप्शन आपको दिए गए हैं। तो इसके पहले के क्वेश्चन में हमने देखा कंपोनेंट्स ऑफ एनवायरनमेंट जहां पर था, उसमें हमने देखा ना कि नेचुरल, नेचुरल एनवायरनमेंट के कंपोनेंट जो हैं उनमें क्या है, जो चीज़ें नेचर द्वारा बनी हुई हैं वो है। ह्यूमन एनवायरनमेंट के कंपोनेंट्स जो थे मनुष्यों के द्वारा बने हुए, एंड ह्यूमन एनवायरनमेंट जो था कंपोनेंट उसका वो कौन था, वो इंडिविजुअली या फिर लोगों से मिलकर बना हुआ, मतलब इंडिविजुअली या ग्रुप में बने हुए को हम क्या कहते हैं, वो है ह्यूमन इन्वायरमेंट, मतलब लोगों से मिलकर बना हुआ। तो यहाँ पर लैंड क्या है, वो नेचुरल है। कम्युनिटी एंड रिलीजन की अगर बात करें, ये दोनों क्या है, ये दोनों ह्यूमन इन्वायरमेंट के कंपोनेंट हैं। तो जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन ए लैंड। नेक्स्ट हम आते हैं थ्री, इसमें क्वेश्चन नंबर थ्री है which is a human made environment. इनमें से ह्यूमन मेड एनवायरनमेंट कौन सा है? Option A mountain, B sea, B का है सी एंड सी है हमारा रोड। तो इनमें से क्या पूछ रहा है, human made environment, mountain, sea and road. अगर बात करें तो माउंटेन क्या है, नेचुरल है, सी नेचुरल है एंड रोड जो है वो क्या है, वो ह्यूमन मेड एनवायरनमेंट है। नेक्स्ट हम देखते हैं तो राइट जो आंसर होगा इसमें थर्ड में वो क्या होगा, ऑप्शन सी रोड। नेक्स्ट हम आते हैं fourth question, which is a threat to environment. इनमें से किससे एनवायरनमेंट को खतरा है? तो ऑप्शन देखते हैं, ए है growing plant, B growing population and C है ग्रोइंग क्रॉप्स। तो बताइए इनमें से किससे हमारी नेचर को, एनवायरनमेंट को किससे खतरा है? ग्रोइंग प्लांट क्या है, वो एनवायरनमेंट को सही रखने के लिए कहा जाता है कि प्लांट ज़्यादा से ज़्यादा उगाने चाहिए, ग्रोइंग क्रॉप्स फसलें उगानी चाहिए, हाँ, पेड़ पौधे लगाने चाहिए, ये क्या करते हैं, एनवायरनमेंट को सही रखते हैं। अब बीच में बचा क्या है, ग्रोइंग पॉपुलेशन। ग्रोइंग पॉपुलेशन क्या है, वो एनवायरनमेंट के लिए खतरा है। क्यों? क्योंकि जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ेगी, अनाज ज़्यादा चाहिए, रहने के लिए जगह ज़्यादा चाहिए, जिसकी वजह से प्लांट्स जो हैं वो हटा दिए जाएंगे। बड़े बड़े जो खेत होते हैं उनको भी हटा दिया जाता है। पॉपुलेशन बढ़ेगी, पॉपुलेशन बढ़ने से क्या होगा कि जंगलों को भी हटाना पड़ता है, क्योंकि नई नई बस्तियां हैं वो बसानी होती हैं, नए नए लोगों को रोजगार चाहिए, बहुत सारी इंडस्ट्रीज लगानी होगी। इन सब के लिए क्या करना होगा, जंगलों को काटना पड़ता है। जहाँ पर प्लांट्स वाली जगह होती है कि अच्छी खासी हरियाली होती है, उन जगहों को साफ करके लोग वहाँ पर शॉप बनवाते हैं, मॉल बनवाते हैं, घर बनवाते हैं, ये सारी चीज़ें बनती है, ऑफिसेज बनते हैं। तो जैसे जैसे जब पॉपुलेशन ग्रोइंग जो है, ये ऑप्शन जो है ये होगा राइट आंसर, क्योंकि पॉपुलेशन बढ़ने बढ़ने से हमारे जो रिसोर्सेज हैं उनका ज़्यादा से ज़्यादा यूज होगा, जिससे कि हमारे इन्वायरमेंट को खतरा होगा। तो इन्वायरमेंट के लिए खतरा किससे है, ग्रोइंग पॉपुलेशन, ऑप्शन बी जो है वो है राइट आंसर। चलिए बच्चों हम देखते हैं question number three. Question number three हमारा है match the following. Match the following है, चलिए देखते हैं किससे किसका मैच है। वन साइड पे biosphere, atmosphere, hydrosphere and environment. Other side पे blanket of air which surrounds the earth, domain of water, gravitational force of the earth, our surroundings, narrow zone where land, water and air interact, relation between the organism and their surroundings. चलिए ये देखते हैं किससे किसका मैच है। कुछ चीजें तो हमारे दिमाग में आ गई होंगी दोनों साइड का पढ़ते ही, क्योंकि पहले हमने कुछ चीजें इनमें से पढ़ रखी है, अभी कुछ पे हमारा डिस्कशन अभी हुआ था, तो वो चीज हमारे माइंड में अभी होगी। तो कुछ को हमने मैच करा लिया, मान लीजिए कभी भी ऐसे क्वेश्चन आते हैं, कुछ हमारे माइंड में तुरंत आता है, वो मैच करा लिया, कुछ जो बचा गेस कर लिया, लगभग लगभग उसके करीब हमारा आंसर होता है तो सही हो जाता है गेस।
और जो लास्ट बचता है, अगर उसका नहीं भी आता, बिल्कुल भी नहीं आता, तो लास्ट बचा आपने उससे मैच करा दिया। बट यहाँ पर देखिए ये इंटरेस्टिंग चीज है कि ये इधर वन साइड पे आपके फोर है एंड अदर साइड पे आपके पास सिक्स है। यहाँ पर मैच कराना थोड़ा मुश्किल होगा, लास्ट वाले का जो हम लोग फायदा उठा लेते हैं वो यहाँ पर नहीं मिलेगा। चलिए यही देखते हैं बायोस्फीयर। बायोस्फीयर को किससे मैच करेंगे? अभी पहले हमने देखा बायोस्फीयर अर्थ का वो नैरो जोन जहाँ पर एयर, वाटर और लैंड एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करते हैं, वो हमारा होता है बायोस्फीयर। तो ई से हम मैच करेंगे, किससे? ई से कराएंगे, बायोस्फीयर को मैच कराएंगे ई से, narrow zone where land, water and air interact. Next हम देखते हैं एटमॉस्फेयर। एटमॉस्फेयर इनमें से किससे मैच होगा? Blanket of air which surrounds the earth. Air जो है वो सभी जगह है, अर्थ के चारों ओर है एयर, तो इसीलिए ये एक ब्लैंकेट की तरह काम करता है। इसे हम मैच कराएंगे एटमॉस्फेयर को blanket of air which surrounds the earth, इससे मैच कराएंगे, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं हाइड्रोस्फीयर। हाइड्रोस्फीयर क्या? जली, जली, अगर उसको हम सिंपल से उसमें समझें तो जली, दिमाग में यही आता है कि जो वाटरी होगा, वाटर से रिलेटेड, तो हाइड्रोस्फीयर क्या हो जाएगा? डोमेन ऑफ वाटर, इसको मिलाएंगे हम ऑप्शन बी। नेक्स्ट है हमारा इन्वायरमेंट। अब तक क्या होता था, लास्ट जो बचा उससे मैच करा लिया, बट यहाँ पर है एक्स्ट्रा हम हमें दिए हुए ऑप्शंस। तो फिलहाल देखेंगे इन्वायरमेंट। इन्वायरमेंट को किससे मैच कराएंगे? इन्वायरमेंट को मैच कराएंगे आवर सराउंडिंग्स, हमारे चारों ओर का पर्यावरण जो है, वातावरण जो है, वो हमारा इन्वायरमेंट कहलाता है। हमारे चारों ओर जो चीजें हैं, जैसे अगर ये, आपने अभी पढ़ा था कंपोनेंट्स ऑफ इन्वायरमेंट, उसमें क्या है, जो कम्युनिटी बिल्डिंग्स, ये सारी चीजें भी क्या है, वो वो भी उसके इन्वायरमेंट के ही कंपोनेंट हैं। तो इन्वायरमेंट हमारे चारों ओर का वातावरण जो है वो इन्वायरमेंट कराएगा। तो इन्वायरमेंट आवर सराउंडिंग्स, चारों तरफ, ठीक है। आई होप कि आप समझ गए होंगे किससे किसे मैच कराना है और क्यों। चलिए बच्चों देखते हैं question number four. Question number four हमारा है गिव रीजंस। इसमें फर्स्ट है मैन मॉडिफाइज हिज एनवायरनमेंट। चलिए इसका रीजन बताना है। तो मनुष्य अपने वातावरण को या अपने एनवायरनमेंट को मॉडिफाई करता है, इसे समझेंगे कैसे? हाँ, ये बात सही है, मनुष्य की जो लाइफ है जैसे जैसे उस समय बीतता है उसकी नीड्स जो है वो बदलती हैं, वो बढ़ती हैं, उसी के अकॉर्डिंग वो अपने एनवायरनमेंट को मॉडिफाई करता है। अगर एक सिंपल सा हम एग्जांपल लेना चाहें तो सबसे पहले हम देखें खेती। जो खेती होती थी पहले क्या प्लो के द्वारा होती थी, हल से होती थी, बैल और हल की सहायता से खेती आ, खेत को जोता जाता था। आज के टाइम में क्या है, आज के टाइम में ये काम ट्रैक्टर के द्वारा किया जाता है। तो ये हमने देखा कि मनुष्य ने अपने इन्वायरमेंट को मॉडिफाई किया, उसकी नीड्स बढ़ी, उसने अपने इन्वायरमेंट को मॉडिफाई किया। इस तरह हम बाकी फील्ड्स में भी देख सकते हैं, कम्युनिकेशन में देख सकते हैं, बहुत सारे डेवलपमेंट्स हुए।
मनुष्य की जो लाइफ थी वो कैसी थी? मनुष्य एक जगह नहीं रहता था। ह्यूमन जो नेचर था वो क्या था? एक जगह वो नहीं रहते थे, इधर से उधर वो घूमते थे, थे घूमते रहते थे और एक जगह रहना उन्होंने तब तक नहीं सीखा था। समय बीता, उनकी ज़रूरतें भी थी, उन्होंने खेती करना सीख लिया, पशुओं को पालना सीख लिया, डोमेस्टिक एनिमल्स की बात करें तो, और उसके अलावा वो एक जगह टिक कर रहना सीख लिया। तो हमने क्या देखा, उसने अपने इन्वायरमेंट को मॉडिफाई किया, अपनी नीड्स के अकॉर्डिंग मनुष्य अपने इन्वायरमेंट को मॉडिफाई करता है। चलिए समझते हैं, human beings interact with the environment and modify it according to their needs. अपनी नीड्स के अकॉर्डिंग वो मॉडिफाई करते हैं। We can understand it like this, with time needs grew and became more varied. तो इसमें भी हमने देखा कि खेती के उसमें देखते हैं, जैसा कि अभी एग्जाम्पल में हमने लिया कि उसमें उसने बहुत सारी आ, बहुत सारे चेंजेस किए, बहुत सारा परिवर्तन किया। Human learns to grow crops, domestic animals and led a settled life. मनुष्य ने क्या सीखा? खेती करना भी सीख लिया, पशुओं को पालना सीख लिया और सेटल्ड लाइफ जो था उस तरह लाइफ को बिताना सीख लिया, एक जगह रहकर रहना सीख लिया। The wheel was invented, wheel was invented. Wheel का जो आविष्कार था वो बहुत ही मनुष्य की बहुत बड़ी, ह्यूमन की बहुत बड़ी अचीवमेंट कही जाती है व्हील का आविष्कार। The wheel was invented, surplus food was produce, barter system emerge, trade started and commerce developed. Trade start हुआ, कॉमर्स डेवलप हुआ। बार्टर सिस्टम पहले क्या था, बार्टर सिस्टम ही चलता था। कॉइन एंड नोट जो अभी हमारे चलते हैं या ऑनलाइन ट्रांजैक्शन ट्रांजैक्शन है वो तो होता नहीं था। पहले क्या था, चीजें चीज़ों की अदला बदली करती थी, जिसे जिसकी चीज़ की ज़रूरत है अपनी चीज़ ज़रूरत की चीज़ को अपनी ज़रूरत की चीज़ को वो दूसरे से लेता था और उसके ज़रूरत की चीज़ उसे दे देता था। तो पहले क्या चलता था, बार्टर सिस्टम चलता था। बाद में हमारे कॉइन्स आ गए, नोट्स आ गए, उसके बाद अब हम देखते हैं कि अब तो ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस होते हैं। तो ये क्या है, मनुष्य ने अपनी नीड के अकॉर्डिंग अपने एनवायरनमेंट को मॉडिफाई किया। फिर आगे हम देखते हैं industrial revolution enabled large scale production. Industrial हम देखते हैं कि इंडस्ट्रीज जो है, इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन आया, लार्ज स्केल पर प्रोडक्शन होने लगा। पहले क्या था, साधारण सी अगर खेती की जाती थी तो कम होता था, आ, या फिर किसी भी चीज़ का प्रोडक्शन है, बहुत सारी इंडस्ट्रीज जो है वो बनी। इंडस्ट्री बनने की वजह से किसी भी चीज़ का प्रोडक्शन हम देखते हैं वो बढ़ गया। जैसे कि अगर हमें कॉटन कॉटन की बात अगर करें तो कपास जो कि प्लांट में होता है उससे कॉटन बनता है। अब वो कॉटन क्या होता है, वो मशीनों के द्वारा ही उससे बनाया जाता है। तो इसमें क्या है कि इंडस्ट्रीज के द्वारा प्रोडक्शन जो है वो बढ़ गया। हर चीज़ में ही हम देखेंगे इंडस्ट्रीज जिस चीज़ की है कि पहले तो वहाँ पर रॉ मटेरियल पहुँचता है और उससे क्या होता है, तैयार चीज़ें बनती हैं। इंडस्ट्रीज लगने की वजह से प्रोडक्शन जो है वो बड़े पैमाने पर होने लगा।
नेक्स्ट हम देखते हैं ट्रांसपोर्टेशन बिकेम फास्टर। ट्रांसपोर्टेशन जो है वो फास्ट हो गया, ट्रांसपोर्टेशन फास्ट हो गया। पहले क्या था, लोग पैदल जाते थे, फिर धीरे धीरे साइकिल आए, बाकी बस और बाकी गाड़ियों तक लोगों की पहुंच नहीं थी। धीरे धीरे क्या हुआ, ये सारी चीज़ें बहुत ही आम हो गई। आज के टाइम में लाइफ बहुत ईजी हो गई इन चीज़ों की वजह से। तो ट्रांसपोर्टेशन बिकेम फास्टर, वो फास्ट हो गया, जिसकी वजह से कहीं भी जाना जो है वो बहुत जल्दी हो गया। नहीं तो पहले लोग पैदल निकलते थे, बहुत दिनों में बहुत जगहों पे पहुंचते थे। Information revolution made communication easier and speedy across the world. Information revolution ये बहुत बड़ी क्रांति रही। इससे क्या हुआ, एक दूसरे से कम्युनिकेशन जो है वो बहुत तेजी से होने लगा, बहुत जल्दी हो जाता था। तो जैसे आज के टाइम में है, हमें बात करनी है, कोई कहीं भी बैठा है, हमने मोबाइल उठाया और हमारी बात हो गई, टेलीफोन उठाया हमारी बात हो गई। तो ये चीज़ें क्या है कि कम्युनि इंफॉर्मेशन रिवॉल्यूशन जो है उसकी वजह से कम्युनिकेशन जो है वो बहुत ही ईजी हो गया और फास्ट हो गया। तो ये कम्युनिकेशन हमें अपने फैमिली में भी काम आता है, हमारे जो बिजनेस है उसमें भी काम आता है। तो ये कम्युनिकेशन जो है हर तरह से बहुत ही ज़्यादा इसने हमारी लाइफ को चेंज किया, हमारी लाइफ की इससे प्रोग्रेस काफ़ी हुई। तो हमने देखा कि मनुष्य ने अपनी नीड्स के अकॉर्डिंग क्या किया, अपने एनवायरनमेंट को मॉडिफाई किया। तो इसलिए हम कैसे, ये गिव रीजन था, आपको समझ में आ गया होगा कि इसका रीजन क्या है कि जो यहाँ पर हमारा स्टेटमेंट था मैन मॉडिफाइज हिज एनवायरनमेंट, ये आपको समझ में आ गया होगा कि इसका क्या रीजन है। चलिए बच्चों देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर का सेकंड क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर है plants and animals depends on each other. Plants and animals एक दूसरे पर डिपेंड रहते हैं। चलिए समझते हैं कि प्लांट्स एंड एनिमल्स एक दूसरे पर डिपेंड रहते हैं, ये स्टेटमेंट किस लिए है, इसका रीजन बताना है। तो प्लांट्स एंड एनिमल्स जो है वो एक दूसरे पर डिपेंड रहते हैं। प्लांट्स क्या करते हैं, ऑक्सीजन छोड़ते हैं जो हमें जीवित रहने के लिए, एनिमल्स को जीवित रहने के लिए ज़रूरी है। एनिमल्स कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं जिससे कि जो कि प्लांट्स को फूड बनाने में हेल्प करता है। तो क्या हुआ, दोनों एक दूसरे पर डिपेंड हुए, दोनों ने एक दूसरे की हेल्प की। अब फूड की बात करते हैं तो फूड बनाने में हेल्प करता है, अभी हमारी बात हुई। आ, उसके अलावा जो एनिमल्स होते हैं उनके जो डंग होते हैं वो सॉइल के साथ मिलते हैं, सॉइल को फर्टाइल बनाते हैं, जो कि प्लांट्स की ग्रोथ के लिए ज़रूरी है। प्लांट की प्लांट्स की ग्रोथ में वो हेल्प करता है। फूड की बात करें, एनिमल्स के लिए प्लांट्स कैसे वो करते हैं, तो ये तो बहुत ही सिंपल है, ये तो हम हमेशा देखते हैं कि जो एनिमल्स होते हैं वो उनके लीफ भी खा सकते हैं, फ्लावर भी खा लेते हैं, स्टेम भी खाते हैं, फ्रूट्स भी खाते हैं, तो वो तो पूरी तरह से प्लांट्स पर डिपेंड हैं कह सकते हैं। तो प्लांट्स और एनिमल्स जो हैं एक दूसरे पर इस तरह से डिपेंड हैं। आइए देखते हैं, plants and animals depends on each other because plants release oxygen which is necessary for living organism and animals give all carbon, uh, carbon dioxide uh, which is necessary for plants. Arrange each, each other meals.
वो दोनों एक दूसरे के लिए मील का मील अरेंज करते हैं, उन दोनों के एक दूसरे के लिए फूड जो है वो अरेंज करते हैं। उसके अलावा बहुत जो अगर हम बात करें कि प्लांट्स जो हैं, प्लांट्स से मिलके हमारा बनता है फॉरेस्ट बनता है, प्लांट्स एंड ट्री से मिलके फॉरेस्ट। तो फॉरेस्ट क्या है, फॉरेस्ट तभी अच्छा लगता है जब वहाँ पर ट्री एंड प्लांट्स के अलावा एनिमल्स भी होते हैं। तो ये दोनों क्या एक दूसरे पर डिपेंड है, उससे फॉरेस्ट की सुंदरता बढ़ी। तो इस तरह हम कह सकते हैं कि फॉरेस्ट एंड प्लांट्स जो हैं वो एक दूसरे पर डिपेंड हैं। तो बच्चों इस तरह हमारा चैप्टर होता है कंप्लीट। मिलते हैं next chapter and next solutions के साथ एट LearnoHub. LearnoHub फ्री है पर बेस्ट है।